नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी पीएफ मेंबर्स को पीएफ के एक नए एरर यानी कि एक नई प्रॉब्लम, एक बड़ी मुसीबत के बारे में बताने वाला हूं, जिस प्रॉब्लम की वजह से सभी पीएफ मेंबर्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, क्योंकि वो अपने पीएफ का कोई भी काम ही नहीं कर पा रहे। और बहुत से पीएफ मेंबर्स तो ये सोच के भी टेंशन ले रहे हैं कि कहीं ये प्रॉब्लम सिर्फ उन्हीं के साथ तो नहीं आ रही, मतलब उनके पीएफ में ही तो कोई दिक्कत नहीं आ गई, उनके यूएन में ही तो कोई दिक्कत नहीं आ गई। तो वीडियो आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी होने वाली है, इंपॉर्टेंट होने वाली है, नॉलेजेबल होने वाली है, तो पूरा जरूर देखिएगा। पूरी कंप्लीट जानकारी इसी वीडियो में देने वाला हूँ, ठीक है ना। क्या प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, और 101% वो प्रॉब्लम आपके साथ भी आ रही होगी, ठीक है ना। सब कुछ प्रॉब्लम Solution सब कुछ इसी वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अब देखिए फटाफट मैं आप लोगों को बिना टाइम वेस्ट करे प्रॉब्लम बताता हूं, समझाता हूं, और आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है, मैं श्योर हूं, ठीक है ना। तो ध्यान से सुनिएगा बिल्कुल आपको क्या करना है और क्या प्रॉब्लम है, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए आप अपनी पीएफ की केवाईसी कर रहे हो, ठीक है ना, मतलब कि वहां पर केवाईसी पे क्लिक करके अपना आपने भैया सिंपली अकाउंट नंबर डाला, एफएससी कोड डाला, सब कुछ करके जैसे ही आप सेंड OTP पर क्लिक करते हो तो OTP जाता ही नहीं है। आप लोग स्क्रीनशॉट देख सकते हो, कुछ इस तरीके का एरर आ गया। एरर क्या आ रहा है? An error occurred while sending Aadhaar OTP, error error ASA response not available. कुछ इस तरीके का एरर आ रहा है आपको PF kyc करते हुए, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंट आ रहा है, मुझे पता है, अगर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। अब ये तो सिर्फ PF kyc की बात हो गई। दूसरी और प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, चाहे आप पीएफ में रिजाइन डेट डाल लो, चाहे आप पीएफ का क्लेम कर लो, चाहे आप पीएफ ट्रांसफर कर लो, मतलब कुल मिला के जहां जहां aadhar OTP की जरूरत पड़ती है वहां OTP जा ही नहीं रहा है, ये एरर आ जा रहा है आप लोगों के सामने। रिजाइन डेट डालते हुए ये एरर आ रहा है, ठीक है ना। तो कुल मिला के सभी पीएफ मेंबर्स काफी ज़्यादा परेशान है, कमेंट पे कमेंट किए जा रहे हैं, कॉल किए जा रहे हैं कि सर प्लीज़ इसके बारे में वीडियो बनाइए, ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, इसका क्या Solution है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, तो ध्यान से सुनिएगा। एक चीज़ मैं आप लोग कंफ्यूजन पहले ही दूर कर दूं कि ये पीएफ का सर्वर एरर नहीं है, ये आधार कार्ड का सर्वर एरर है। ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जहां जहां पीएफ का काम करने में आधार कार्ड के OTP की जरूरत पड़ती है, यानी आधार बेस्ड OTP की जरूरत पड़ती है, वहां वहां ये एरर आ रहा है, क्योंकि आधार कार्ड का सर्वर डाउन है और इस वजह से OTP नहीं जा रहा है कोई भी पीएफ का काम करने में। समझ आ गया आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरीके से कि ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि आधार कार्ड का सर्वर एरर है, ना कि पीएफ का। बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं इसके Solution की। तो Solution यही है भैया, आधार कार्ड का सर्वर एरर है, मैं आप लोगों के लिए इतना कर सकता हूं कि जैसे ये प्रॉब्लम ठीक हो आपको चैनल पे वीडियो मिल जाएगी कि ये प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है, आप जाके आप अपने पीएफ का कोई भी काम कर सकते हैं जहां आपको aadhar OTP की जरूरत पड़ रही है। समझ आ गया आप लोगों को। अब देखिए बहुत से पीएफ मेंबर्स ये सोच के भी टेंशन ले रहे थे कि कहीं ये प्रॉब्लम सिर्फ उन्हीं के साथ तो नहीं आ रही। तो आप लोगों को बता दूं जी नहीं, ऐसा नहीं है। जितने भी लोग, जितने भी पीएफ मेंबर अपने पीएफ का काम करने जा रहे हैं और वो aadhar OTP के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पर OTP जा ही नहीं रहा है, क्योंकि आधार कार्ड का सर्वर इशू है, आपके लिए नहीं सब लोगों के लिए। तो आपको टेंशन बिल्कुल भी लेने की जरूरत नहीं है। जैसे ये प्रॉब्लम ठीक होगी आपका भी अपने चैनल पर वीडियो बना देगा, प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है, आप जाके काम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोगों को मैं इस वीडियो में अवेयर करना चाहता था, बताना चाहता था कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, क्योंकि लोग डिमांड कर रहे थे। समझ आ गया आप लोगों को। बाकी वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्त।